मंदल आयोक के हिसाब से उसको आरक्षण दिया 27% और उसमें भी आज की तारिक में जो आरक्षण है वो आरक्षण 9% है जो भरा हुआ एक्चल में है और आप आपकी जाती क्छे जन गर्म कराएगी, कहीं को कराएगी भाई? ने सरकार आपकी, ना अदालत आपकी, न कहीं आपका प्रटनेगी दिख और फिर भी आप कह रहे हो कि आपके लिए काम करते कोई नहीं करेगा इस बात को समझो कि अब जब हम कौल देंगे तो पूरी दिल्ली चांग हो जाएगी सील हो जाएगी प्रतान मंत्री भी कहीं आना जा सके ऐसा हम सील करने की सिद्धी में हो तब ये प्रोग्राम करना वो एक प्रोग्राम इन सब की चूलं ही ला देगा हमारे लिए दूतरा जो है है समस्ते हैं लेकिन उस से पहले हमारे लिए सबसे बड़ी जिम्मेदारी है जो हमारे ही समाज का कोड है इस कोड़ को खत्म करना है इन गद्धारों को इनकी असली हैस्या दिखा के दफन करना है एक नाम लेने की बात नहीं है कि किसी का नाम लोगा, सारे के सारे उसी कैटेगरी में है, सब इनका काम पर ठीक करना पड़ेगा और आपके इस अधिकार को छीनने में अगर सबसे बड़ा योगदान अगर किसी का है, तो हमारे ही समाज के वो राज़ितिक ये हैं, जो सांसत बनकर, विधायक बनकर, लोगसभा, राज़्यसभा और विधासभाव में बैठे हैं 131 MP हैं लोगसभा में, SC और ST के, और OBC सारे मिलाके तकरिवन 200 के आसपास, SC, ST और OBC के 200 के आसपास सांसत है, ये जिस दिन चाहें, जिस पल चाहें, मोधी घुटनों पर आ जाएगा, उठने की भी हिम्मत नहीं कर सेकेगा, लेकिन अगर सुरकर को बढ़ाय रखने की, कोई भी ताकत अगर है, तो ये लोग हैं, मैं समस्ता हूँ, सरकार से कुछ भी कहने से पहले, हमें अपने ये जो ताकते, ML और MP हैं, इनका इलाज पहले करने का, प्रोग्राम बनाना पड़ेगा, कोई रहम नहीं किसी पर भी, अगर वो केवल अपने स्वार्थों के लिए, संस के लिए कुछ नहीं करते, तो सबसे पहले, इनका इलाज करना पड़ेगा, हमारे समाज के असलिकतार, यही लोग हैं, कि वहले एक नाम लेने की बात नहीं है, कि किसी का नाम लोगा, सारे के सारे उसी कैटेगरी में है, सब, इनका काम पहले ठीक करना पड़ेगा, आप सब जानते हैं जितने कानून में पास हुएं संसद में ये लोग उन कानूनों को पास कराने में सरकार के साथ खड़े थे आर्थी काधार पर सम्विधान के विरुद जो 10% टारेक्षन हुआ था उसमें भी इन सब लोगों नवोड़ दी थी तो हमारे लिए दूसरा जो है है समझते हैं लेकिन उससे पहले हमारे लिए सबसे बड़ी जिन्मेदारी है जो हमारे ही समाज का कोल है इस कोल को खत्म करना है इन गद्दारों को इनकी असली हैस्या दिखा के दफन करना है पहले अगर आप यह नहीं कर सकते और कहेंगे कि कोई मेरा चाचा है, मेरा ताउ है, मेरा भाई है, मेरी गरादरी का है, मेरे इसके होने से मुझे यह मिल जाता है, इसके होने से यह लाद मिलता है, आप कुछ नहीं कर पाएगे, कुछ भी नहीं, आपको ध्यान है, जिस समय पूना पैक्ट के बाद में 1935 के जो कानून बना उसके बाद चुनाव हुए और उस चुनाव में जिस तरह से कांद्रिस पार्टिंग अपने ही समाज के लोग बड़ी संख्या में जीत कर आये थे और उसके बाद जो उन्होंने काम किया कि जिस पार्टिकेत है उसके बंदों मजदूर बनके ही वो रह गए तब ही बाद साब ने कहा था कि बेशे के मेरे समाज के लोग हैं लेकिन समाज के नहीं हैं यह किसी काम के नहीं है हमारी सबसे बड़ी दिक्कत यह है दूसरी बात सा प्रोग्राम जो भी साथी और्गनाइज कर रहे हैं उन्होंने जितने भी मुद्दे रखे हैं हकीकत में मुद्दे हम सब के जुड़े में मैं सम्मुद्दों से सहमत हूं मेरी असहमती इस बात से है यह मांगना आप कब छोड़ोगे भाई यह आपके सरकार जातिकत जनकरना कराएं क्या है आपकी हैस्चेत उसकी नजर में जो सरकार आपके सारे अधिकार छीन के बठी है जो सरकार आपको पूरी तरह से दफन कर देना चाहती है OBC की आबादी देश में 52% मंडल आयोग के हिसाब से उसको आरक्षण दिया 27% और उसमें भी आज की तारिक में जो आरक्षण है वो आरक्षण 9% है जो भड़ा हुआ एक्च्छल में है और आप कहें वो सरकार आपकी चाहते के जंगर्णा कराएगी काही को कराएगी भाई कौन कराता है जंगर्णा सरकार कराती है ना इस सरकार को कराती है फैको अपनी सरकार बनाने के लिए काम क्यों नहीं करते हो यार मेरे जो काम करना चाहिए वो तो करते नहीं और जिस काम की सरोत ने उस पे भेवजे हला मचा तो क्या मिलगा आपको कोई आपको देने वारा नहीं है आप समझ रहे हैं जब हिंदूरास की बात हो रही है और उसके लिए वो लगतार काम कर रहे हैं विपक्ष को पूरी तरह से तबा किया जा रहा है हर आदमी के अधिकार छीने जा र कहीं है आपका प्रतिने दित और फिर भी आप कह रहे हो कि आपके लिए काम कर दे कोई नहीं करेगा इस बात को समझो जब तक आप उन चीजों को नहीं समझोगे जहां से खड़े होकर आपको काम करना है यह यूं कहो कि अगर अपनी जवीन का आपको पता नहीं है तो फिर कैसे आप समाच की लड़ाई लड़ोगे कैसे आप समाच को उसका हग दिलाओगे नहीं दिलापाओगे इसलिए इस चीज को समझो और मैं बार बार हर्मक्ट से हैं कहता हूँ चाहे कोई पसंद करे या न करे किसी को अच्छे लगे या ना लगे इस बात की मुझे परवा रही है लेकिन मैं जानता हूँ अगर दोहजार चौबिस को लेके और इसमें केवल एक साल रह गया है दोहजार चौबिस के चुनाब को लेके हम सब समाज ने मैं के बाट नेताओं की बात नहीं करा जो समाजक gün eager ने मैं उसपर उना किए वह बचत χुर्क की उसके आज दो के उसके बाद करने लिए बचेगा भी नहीं ग्यान नखिलना इस बात को इसलिए हमारी सारी कवायत इस बात पर होनी किये ये आपातकाल से भी भयानत आपातकाल की सिति है साति है मैं किसको डराने की कोशिच नहीं कर रहा लेकिन जो सच हो आपके सामने रखना का प्रियास कर रहा हूं मैं निश्चितुप से आभारे हूं और धन्यवाद देता हूं उन सभी संगतनों का जिनों ने इस प्रोग्राम का आयोजन किया है और इस प्रोग्राम का जो मैसेज भेजा जा रहा है वो मैसेज यह है कि जो जिन्दा लोगों का महा सम्मेलन जिन्दा लोगों का तो नजर घुआ के चारव तो देख लो कितने जिन्दा हैं और बाकी कितने मुर्दा हैं इसका अंदाजा भी लगा दुआ देख लो लेकिन मैं दावे के साथ करा हूँ ये जितने जितने जिन्दा हैं जितने भी जिन्दा हैं अगर ये अपने साथ में चुड़ूँगा सिर्फ नौ और अपने को मिला के दस लोगों की टीम मनाओंगा मैं सबसे कह रहा हूँ जो बंडाल में बैठे हैं उनसे भी और जो करोनों की संक्या में इस सोशल मीडिया के माध्धम से पूरे धेश में पूरी दुनिया में जो लोग मुझ में चलूँगा कहीं भी जाओंगा तो अपनी टीम के साथ में जाओंगा और उस टीम को इतना मजबूत इतनी मजबूत है उसे सारी उसके अंदर वो भावना भरूँगा ताकि 2024 में यह जो गंदगी पार्लामेंट में है इस पूरी गंदगी का सफाया करे इसके लिए हम उसके पास में EVM के मादर से जनता की जरूत नहीं है उसको जनता की कोई उससे जरूत ही नहीं है और इसलिए जनता से लेना देना नहीं जनता की सुपदुक से लेना देना नहीं है उसके पास EVM है और EVM के साथ साथ चुनावायों जो उसकी गुलामी करता है और शाचन उसके पास में, आपके पास में कि आप क्या कर रहे हो, आपको करने की जरुवत है, आपको समझने की जरुवत है, ये चाहे फोज भी लगा दी जाए, उस सब के बाप सुद भी, तुम्हारी वोट, तुमने जिस कैंडिडेट को दी है, जिस पांटी को दी है, दोहजार में उसी कोई खाते में गिनी जाए, इसका इंतिजाम भी आप ही को करना है, कोई और करेगा, उस भरोसे मत रहना, अगर रहोगे, सब कुछ लुट जाएगा, समय कम है, और भी साथियों को बोलना है, और मैं तो आपके सामने बोलता है रहता हूं, और केबल बोल नहीं रहा हम जमीन पर काम कर रहे हैं, आजकर ने, हमने दिल्ली को टार्गेट किया, इस मंच से मैं साथियों से अनमत ही लेते हुए, दिल्ली में जो लोग रहते हैं, उनसा निव्यदं कर रहा हूं, जो विस बात को सुनने हूं, और दिल्ली के बाहर भी जो लोग हूं, उन से निव कर दो तसके कम से कांड़ी का सफ़ाया हम लोग किर सके यही। हमें लढ़ाई हमारी बहुत बढ़ी है पर मैं मानता हूं, दूत्रे की तरफ उंगली उठाने से पहले देखें मेरे हाथ को अगर मैं आपकी तरफ उंगली उठा रहा हूँ तो ये तीन उंगलिया मेरी तरफ है इसका मतलब दूत्रे पर उंगली उठाने से पहले तीन मुरा काम मुझे अपने अंदर करना पड़ेगा और ये काम मानेवर साहब काशी राम जी ने किया उसके बाद हम आज तक यहां तक पहुंचे और एक निवेदन सिर्फ एक छोटी सी सला जो भी साती हैं जिन्होंने प्रोग्राम किया है आज के बाद जब तक दिल्ली को पूरी तरह से जाम ना कर दो सीन ना कर दो उसे सिदी में ना पहुंचाओ मेरी सला है मानो ना मानो आपकी बात दिल्ली में कोई प्रोग्राम मत करना ऐसा प्रोग्राम तो करना लेकिन कॉर्णर मीटिंग करो जो खास खास लोग हैं उनको बिला कर किसी ऐसी जगह पे वहां बैट कर रणनीती बनाओ उनके कंदे पर जिम्मेदारी दो आपको ये काम करना है ये लोग सबा आपको समालनी ये विधान सबा आपको समालनी है ये महला समालना है ये गाओ समालना है ये शहर समालना है ये तहसील आपको देखनी है ये ब्लाक आपको देखना है जिम्मेदारी दो साथियो हम तेयारे इस बात के लिए जो भी जिम्मेदारी हमारे कंदों पर सौपी जाएगी पूरी मांदारी से, पूरी निस्टा से पूरी ताकस से निभाएंगे और आपको पूरी तरह से उसे सबल करके दिखाएंगे साथियो ये काम करो और जब हम इस बात से स्यमत हो जाए कि अब जब हम कॉल देंगे तो पूरी दिल्ली जाम हो जाएगी सील हो जाएगी प्रतान मंतरी भी कहीं आना जा सके ऐसा हम सील करने की सिती में हो तब ही प्रोग्राम करना वो अकेला एक प्रोग्राम इन सब की चूलें हिला देगा बहुत बहुत शुक्रिया